तो जो डिप्लोमो बाले student HSBT के उनका अपडेट आया है कि जो सुप्रीम कोट है उन्हें 28.08.2020 को final year examination को कहा था कि वो conduct होंगे तो जो HSBT है उन्हें अपडेट दिया है उसका इसमें जो बोला गया है कि जो paper है वो multiple choice questions के हिसाप से होंगे और जो exams है वो online conduct होंगे इसमें 2017 batch के 3rd year diploma courses हो गए जो और 2018 के later end student हो गए उनके final examination होंगे और reappear वाले student के भी होंगे उसके साथ ये exam तो जो PCA form भारा था उसके अंदर आपने जो अपनी चीज़ें डाली भी होगी उसके हिसाप से होगा तो इसमें जो student है 2014, 2015, 2016 batch के वो भी allow है appear करने के लिए उन subjects में जो उनके clear नहीं होए थे तो जो बाकी उन्होंने subjects है उसकी ID है exams की वो held होगी 2017 batch की पर जो students है जो exit batch के है उन्होंने जो apply किया था अपना PCA exam form treated as rejected and cancelled इसमें जो exams है जो 2017 batch के है जो उन्होंने भरे जो exams नहीं हो रहे वो cancel हो जाएंगे जो नहीं होने तो इसके लिए students के पास smartphone होना चाहिए camera के साथ internet connectivity होनी चाहिए arrange करे वो किसी cyber cafe से या फिर अपने polytechnic से करे वहाँ पर जाकर वो arrange करे इस चीज़ को तो जो student 10 को register करना पड़ेगा online exams के लिए उनको information मिलेगी इसमें उनको email id डान ले पड़ेगी mobile number डानना पड़ेगा वो ही student करेगा जिसको paper देने है क्योंकि जो captured होगी उसकी 40 वो verify होगी institute से वो use होगी उसकी identification के तोर पे तो इसमें यह भी बताया गया है जो online mock test है वो भी conducted होंगे practice of students के लिए ताकि वो comfortable feel करें आप जो detailed instruction है registration की और online exams की वो display होगी website पे hsbt.org.in वो हो जाएगी आपकी update क्या पता भी तक हो गई हो आपकी update तो जो institute है वो offer करेंगे diploma courses उनमें mobile number email id students की mention होनी चाहिए तो यह आपको अप्टोड़ अप्डेट मिल जाएका आजाएगी आपकी जल्से जल्द exam की तो all the best आप सभी को करेंगे ने आप दो जाएग तो बहुत जाएगा पनागे तो आप दो आपको आपकी झाल झाल